SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं अनुजा। मोदी ममता का रहस्यमय गठबंधन, जी हां, बता दें कि आलोक को लेकर बंगाल की सियासत गर्मा गई है। आलेख में कहा गया है कि दोनों का लक्ष्य कांग्रेस मुक्त भारत है। जिस स्वास्तिका प्रतीक पत्रिका में आलेख का प्रकाशन हुआ है, उससे जुड़े लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की रीति नीति व विचारधारा के समर्थक बताए जाते हैं। बंगाल वैश्विक औद्योगिक सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मुख्यमंत्री mamata banerjee के निमंत्रण पर प्रकाश डालते हुए इस आलेख की शुरुआत की गई है। आलेख का शीर्ष है मोदी ममता के रहस्यमय गठबंधन में फंसे सभी दल, विरोधी खेमे में विखंडन, और आलेख में दावा किया गया है कि विपक्ष बट गया है। मोदी विरोधी सोलह राजनीतिक दल एक तरफ है और नेतृत्व कांग्रेस का, और एक तरफ ममता है। आलेख में लिखा गया है कि मोदी और ममता दोनों ही कांग्रेस मुक्त भारत चाहते हैं। इतना ही नहीं, यह भी लिखा गया है कि मोदी राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस के खात्मे के लिए ममता को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। आलेख के प्रकाशन के बाद कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य प्रदीप भट्टाचार्य ने कहा है कि हम लोग शुरू से कह रहे हैं कि मोदी और ममता के बीच गुप्त समझौता है। पत्रकार ने ऐसा लिखकर साहस का परिचय दिया है। मोदी और ममता दोनों का लक्ष्य कांग्रेस को तबाह करना है। सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस के महासचिव पार्थ चटर्जी ने कहा है कि इस आलेख में कोई सच्चाई नहीं है। ममता भाजपा के खिलाफ मुख्य चेहरा है। दूसरी तरफ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सुकांत मजुमदार ने इस पर कोई भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया है। कोलकाता से बंगाल में प्रकाशित पत्रिका की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में एकनाथ रानाडे, अमल कुमार बसु व कालिदास बसु ने की थी और कहा जाता है कि उक्त लोग संघ से जुड़े थे। वहीं लगातार जो है mamata banerjee प्रियंका गांधी से मुलाकात करती हुई भी नजर आई थी, लेकिन अब mamata banerjee का रुख बदलता हुआ नजर आ रहा है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।